हेलो फ्रेंड्स, मैं संजीव और आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है और सभी को गुड मॉर्निंग हमारे तरफ से। और हम लोग आज गुड मॉर्निंग में आपके लिए लाए हैं पार्ट सेवन, जो हम लोग डेली करते हैं Word Power से रिलेटेड। हमारे कुछ वर्ड्स होते हैं जिनका हम लोग स्पेलिंग देखते हैं, मीन्स देखते हैं, उस पर डिस्कस करते हैं। और ये हमारा टॉपिक किस पे रिलेटेड है, family एंड relatives के जो मेंबर होते हैं उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं और उनको हिंदी में क्या समझा जाता है और उनको स्पेलिंग कैसे हम याद रखेंगे लॉन्ग वे तक, तो ये चीज़ें आप सबको हम समझाते हैं। ठीक है, तो आइए चलिए हम लोग स्टार्ट करती है। पार्ट सेवन है आपका और आज तीन june है। आज के लिए हमने आपके लिए पंद्रह वर्ड्स ढूंढ कर लाया है, बहुत अच्छे अच्छे, जो कि A to Z सीरीज बिल्कुल सीरियल से चल रहा, पूरे टॉपिक बाय टॉपिक आपके बहुत सारे वर्ड हैं, बस आपको बने रहना है वीडियो के लास्ट तक और आप समझते चलना है। देखिए यहाँ पे हम स्पेलिंग समझते हैं, मेन समझते हैं और Daily 15 - words आपके लिए आती है। ये आपके है आपका पहला, पहला वर्ड है आपका, जो कि family एंड relatives से रिलेटेड आपके मेंबर्स के नाम होते हैं, यहाँ पे स्पेलिंग होती है, उनका मीन्स होता है। ठीक है ना, चलिए हम लोग इनको समझते हैं। देखिए जैसे आपका ये फर्स्ट है, देखिए हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं फर्स्ट आपका वर्ड में स्टेप सिस्टर। स्टेप सिस्टर मतलब होता क्या है, देखिए जैसे सिस्टर हुई, इमेजिन कीजिए भाई आप हैं ये, ठीक है, और ये आप, यानी कि ये आप हैं और ये जैसे मम्मी पापा लोग हो गए, भाई एक ही बात है, चाहे मम्मी बोलो या पापा, यानी कि मतलब एक ही बात है, मतलब रिलेशन में हम लोग अ, समझने के लिए जो रिलेशन के आपके वर्ड हैं इनको समझने के लिए इतना काफ़ी है। ठीक है, बिल्कुल ये पापा हैं और ये मम्मी आपके। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या है, स्टेप सिस्टर मतलब होता है जैसे आपकी कोई बहन है, ये आपकी बहन है, मान लीजिए बहन है, ठीक है, बिल्कुल। तो ये देखिए आप भी इन्हीं मम्मी पापा के पुत्र हो और यही लड़की भी इन्हीं पापा मम्मी की पुत्री है, तो ये आपस में आप लोग क्या हुए भाई, भाई बहन हुए। लेकिन, लेकिन यदि यहाँ पे पापा या मम्मी दो में से कोई अगर हमारे रियल वाले नहीं हैं जिनके हम पुत्र हैं, यानी कि कभी-कभी क्या होता है ऐसे भी लोग भी होते हैं जिनके यहाँ पिता नहीं होते, उनकी मृत्यु हो चुकी होती है या माता की, तो फिर वो दूसरी शादी कर लेते हैं। तो यानी कि अगर आपकी पापा की या मम्मी किसी की भी दूसरी शादी हुई हो, उसमें से जो पुत्री हुई है तो आपकी एक तो बहन ही होगी, बट वो स्टेप सिस्टर कहलाएगी, मतलब सौतेली बहन कहलाएगी, सौतेली बहन कहलाएगी, क्योंकि वो आपकी सगी बहन नहीं होगी, यानी कि आपकी पापा या सगे नहीं होंगे या मम्मी नहीं होंगी, ठीक है ना। तो कोई भी अगर एक चेंज है तो मान लीजिए वो पक्का आपकी सौतेली बहन ही होगी। क्लियर है, इसको कहा जाता है सौतेली बहन। क्लियर है, यस। चलिए हम लोग देखते हैं क्लाइंट। क्लाइंट यानी मुवक्किल होता है। क्लाइंट मतलब जैसे आप कोई बिजनेस करते हो, मान लीजिए एज ए टीचर हम, हम टीचर हैं और हमारे पास कोई आता है इंक्वायरी के लिए कि सर कोचिंग करना है या क्लास लेना है, तो जो होगा वो हमारे लिए क्या होगा, क्लाइंट होगा। क्या होगा, क्लाइंट होगा। तो क्लाइंट वर्ड ज़्यादातर ये आपको हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, न्यायालय वगैरह में सुनने को मिलता है या फिर आपके बिजनेस क्षेत्र में, ठीक है, बिल्कुल। अगर कोई आता है, कोई बिजनेस कर रहा है और बैठा हुआ, तो कोई आता है आपसे डील करने कोई बात के लिए, बिजनेस के लिए, तो आपका क्लाइंट होता है, ठीक है, उसको हम मुवक्किल कहते हैं हिंदी में, ठीक है, बिल्कुल। अगला, अगला है आपका डिसाइपाइल। डिसाइपाइल ये होता है आपका डिसाइपाइल आपका, इसको हम लोग पढ़ेंगे भाई, डिसाइपल पढ़ेंगे, इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, डिसाइपल। डिसिप्लिन नहीं है, इस यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना आपको, डिसिप्लिन नहीं है, डिसाइपल। इसको ऐसे हम लोग डिसाइपल क्या पढ़ेंगे, डिसाइपल पढ़ेंगे, ठीक है, बिल्कुल। इसको आपको यही लिख लेना है, ठीक है, बिल्कुल, डिसाइपल, ठीक है ना। इसे कभी कभी रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन भी हो जाता है, बट आपको परेशान नहीं होना, डिसाइपल हो जाएगा, ठीक है। डिसाइपल मतलब आपका शिष्य भी होता है। क्या होता है, शिष्य। शिष्य मतलब जैसे, अ, गुरु लोग होते थे, उनके जो शिष्य होते थे पढ़ने वाले स्टूडेंट, उनको शिष्य कहा जाता था। और अभी भी जैसे कोई अगर सम्मानी है और उनका कोई चाहने वाला या उनका कोई स्टूडेंट है तो वो शिष्य ही होता है, ठीक है ना। जैसे आप लोग हमारे शिष्य हुए, है ना, बिल्कुल। तो ये चीज़ हुआ फ-, आ, आपका, अ, डिसाइपल। फेलो, फेलो मतलब क्या होता है, संगी या साथी। मतलब जैसे अगर मान लें हम कि आप ये आप हो और ये आपका कोई एक दोस्त है जो कि, अ, आप एट्थ में मान लेते हैं पढ़ते हैं, तो एट्थ में दोनों लोग पढ़ते हो, ठीक है। तो ये कहलाते हैं। अब जैसे आप लोग आगे गए और स्कूल चेंज हुई या कुछ भी हुई, तो बाद में जब कभी मिलेंगे तो क्या कहेंगे, क्लास फेलो था हमारा, और उस समय भी कहेंगे क्लास फेलो, ठीक है। मतलब क्लास फेलो का मतलब होता है अ, साथ में पढ़ने वाला क्लास फेलो। तो यहाँ फेलो शब्द है मतलब संगी या साथी होता है, ठीक है, बिल्कुल वही संगी साथी जो जो आपके पास साथ पढ़ता था। क्लास फेलो मतलब कक्षा का साथी हो जाएगा। अब फेलो मतलब आपका कभी भी आपके साथ खेलने वाला या साथ उम्र का या फिर आपका दोस्त, ऐसा होता है, ठीक है, बिल्कुल। तो आपका क्या हो जाएगा, फेलो यानी संगी और साथी। और आपका दिया है फो, इसको क्या पढ़ेंगे, फो पढ़ेंगे, ठीक है। फो मतलब दिया है शत्रु, क्या होता है, शत्रु होता है। F O E E, F O E यानी फो, फो मतलब क्या हो जाएगा आपका, शत्रु, क्या हो जाएगा, शत्रु। ये सारे वर्ड आपको याद रखना है यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल। आगे चलते हैं हम लोग, देखते हैं क्या दिया गया है आपका अगली मीनिंग। ये देखिए अगली मीनिंग आपकी आ चुकी है। इसमें दिया गया गेस्ट, क्या दिया, इसको गेस्ट पढ़ेंगे, G U E S T, guest, ठीक है। जैसे आपके यहाँ मान लीजिए कोई पार्टी हो रही है, कार्यक्रम है, तो अगर उसमें मेन अतिथि जो होते हैं, अतिथि जितने लोगों को आप बुलाएंगे वो सारे गेस्ट होंगे आपके, ठीक है। तो उनको हम गेस्ट अतिथि कहते हैं। क्या कहते हैं, अतिथि देवो भव।
आ, ये चीज़ हो गया, ठीक है ना। गेस्ट की स्पेलिंग कैसे ध्यान रखेंगे, गेस्ट को आप ऐसे पढ़ोगे गेस्ट, और इसकी स्पेलिंग बनाओगे भाई G U E S T, guest. Guest मतलब आपका हो जाएगा अतिथि, क्लियर है, यस। अगला चलते होस्ट, इसको क्या पढ़ेंगे हम, होस्ट पढ़ेंगे, क्लियर है, यस, होस्ट पढ़ेंगे। होस्ट मतलब होता मेजबान, मेजबान मतलब होता है जैसे कोई पार्टी चल रही है, कोई आपका सेलिब्रेशन चल रहा है या कोई फंक्शन चल रहा है, तो उसमें क्या होता है कि एक माइक लेकर के एंकरिंग करता है, बोलता है कि आप आओ, माला चढ़ाओ, ये करो वो करो, गाना गाओ, तो वो सबका जब नाम अनाउंस करता है तो उसको कहा जाता है होस्ट, यानी मेजबान करना, यानी कि होस्टिंग करना, ठीक है। वो मेन होता है वहाँ पे, यानी कि बुलाने उलाने वाला, तो उसको कहा जाता है होस्ट, ठीक है, मेजबान। टीचर यानी कि टीचर जैसे जो आपको पढ़ाता है वो टीचर होता है, तो टीचर इसको हम टीचर ऐसे हमारा होता है, टीचर आप लिख सकते हो, ठीक है। T E A C H E R teacher हो जाएगा आपका, टीचर यानी आपका अध्यापक, ठीक है, अध्यापक, शिक्षक, जो भी मानना है। मास्टर यानी आपका गुरु हो जाएगा। मास्टर शब्द जब यूज करते हैं तो उसके लिए गुरु होता है हमारा। मास्टर को आपको लिखेंगे मास्टर, ऐसे लिखेंगे मास्टर, ठीक है, ये आपका मास्टर हो गया, ठीक है। तो मास्टर मतलब गुरु, तो सिंपल सा आपकी स्पेलिंग हो जाएगी भाई M A S T E R, master. Master मतलब गुरु। अब यहीं से शिष्य आपका बनता है, ध्यान रखना। गुरु जब मास्टर कहेंगे तो आपका फिर शिष्य भी होगा, गुरु और शिष्य। टीचर, अध्यापक और स्टूडेंट। टीचर जब कहेंगे तो आप स्टूडेंट कहोगे, क्लियर है। तो ये सारे मतलब होता मीन्स एक ही है, बट जो आपका वर्ड है वो मतलब मैचिंग मैचिंग होना चाहिए, सबका एरिया अलग अलग होता है, कहाँ कौन होगा कौन कहाँ नहीं होगा, सही है ना। तो ये सारी बातें होती है यहाँ पे, तो आपको परेशान, तो ये सारी चीज़ें हैं आपकी। अब देखते हैं हम लोग अगला चलते हैं भाई, आपका है नेफ्यू। नेफ्यू मतलब होता है भांजा अथवा भतीजा, भांजा अथवा भतीजा। भांजा यानी कि भांजा उसे कहते हैं जैसे आ, आप हैं, मान लीजिए आप हैं, जैसे मैं हूँ, मेरी बहन का जो लड़का होगा उसको कहेंगे हम क्या, जो लड़का होगा बहन का लड़का, ठीक है, उसको क्या कहेंगे हम, भांजा। और भतीजा किसे कहेंगे, भाई का लड़का। बहन के लड़के को हम भांजा कहेंगे, इसमें भांजा किसको कहेंगे, बहन, बहन के लड़के को, ठीक है। अब भतीजा किसमें कहेंगे, भाई के लड़के को, चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो, ठीक है, बिल्कुल, चाहे छोटे भाई हो चाहे बड़े भाई हो, सबको भतीजा उनके लड़कों को कहेंगे, लड़की को नहीं लड़के को कहेंगे, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। चलिए हम लोग अगले स्लाइड पे चलते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं ये नेक्स्ट स्लाइड में आपका नीस क्या दिया गया है, नीस, ठीक है, इसको नीस पढ़ेंगे। नीस पढ़ने के बाद इसको हम क्या कहेंगे, ये देखिए भांजी भतीजी आ गया। भांजी किसको कहेंगे आप, अपनी बहन के, अपनी बहन की लड़की को क्या कहोगे, बहन की लड़की को क्या कहोगे आप, भांजी कहोगे। और भाई की लड़की को क्या कहोगे भाई, भाई की जो लड़की होगी, ठीक है, लड़की होगी, उसको क्या कहोगे आप, भतीजी कहोगे। और लड़के को हम लोग क्या कहते थे, भांजा कहते थे। और भाई के लड़के को क्या कहते थे, भतीजा कहते थे। तो लड़कों को हम क्या कहेंगे, भांजा और भतीजा, और इनको क्या कहेंगे हम, भांजी और भतीजी। तो नेस हो गया आपका और आपका नेफ्यू हो गया। क्लियर है बताओ? यस। अब जिससे दिया पोस्टरिटी दिया गया है, पोस्टरिटी आपका दिया गया है, इसको आपको ऐसे पढ़ना है, पोस्टरिटी, ठीक है, पोस्टरिटी हो गया मतलब वंशज। वंशज का मतलब होता है जैसे आप इमेजिन करो भाई कि ये आप हो, ठीक है, ये आप हो। अब आपके क्या है ऊपर मम्मी और पापा है, ये आपके पापा और ये मम्मी हुए, अब मम्मी पापा हुए। अब इनके भी मम्मी पापा होंगे भाई, इनके भी मम्मी पापा होंगे, ये देखो, अब मम्मी के भी मम्मी पापा होंगे, आप फिर मम्मी के मम्मी के जो मम्मी हैं उनके भी पापा मम्मी होंगे, फिर इनके भी रहे होंगे, भले नहीं अभी हैं, ठीक है, ऐसे दो दो सभी में बनते जाएंगे, सही है ना, बिल्कुल। तो ये जो आपके पुराने लोग हुए, जो आपके पुराने हैं, ये सब आपके वंशज कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, वंशज कहलाएंगे। क्लियर है? यस। रिलेटिव मतलब होता है संबंधी। क्या होता है, संबंधी होता है। संबंधी मतलब आपके जो रिलेशन में आपका मामा का लड़का, फूफा का लड़का, चाचा का लड़का, आपका आ, कोई भी आपके रिलेशन में दूर के रिश्तेदारों में, तो सब रिलेटिव कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, रिलेटिव नहीं संबंधी, यानी रिश्तेदारों में जितने भी लोग होते हैं सब आपके रिलेटिव कहलाएंगे। रियल मतलब होता है सगा। सगा जैसे कभी कभी आप ये गेस किए होगे भाई कि आप जब भी कहीं गए होगे तो आपसे पूछा गया होगा, जैसे मैं ही कभी कभी पूछ लेता था कि आप कितने भाई या बहन हो, कहते थे पाँच। हम कहते तो वो पंकज जो है वो कौन है फिर आपका, कहता था वो कजन सिस्टर है, कजन भाई ब्रदर है हमारा, यानी चाचा का लड़का है, बुआ का लड़का है, मौसी का लड़का आया है घूमने एक महीने के लिए, तो भैया भैया हम कहते हैं। तो ये चीज़ें होता है बहन और भाई, तो वो क्या होता है आपका सगे नहीं होते हैं, आपके मम्मी पापा के जो हो रियल पुत्र और पुत्री हो वो आपके क्या कहलाएंगे, रियल कहलाएंगे। रियल वास्तविक है ना, सगा। सगा यानी कि नहीं कहते आपका सगा है कि मतलब कोई रिश्तेदार है, तो कहते हो कि नहीं सगा नहीं है, मामा का फूफा का कजन ब्रदर या सिस्टर है, ठीक है। ये चीज़ें हो जाती हैं आपकी कभी कभी। तो ये हो गया आपका क्या, रियल यानी कि आपका सगा। और एल्डरली मतलब हो गया, एल्डरली पीपल मतलब होता है बड़े लोग। एल्डरली मतलब होता है, एल्डर मतलब बड़ा होता है, पीपल यानी लोग, बड़े लोग, ठीक है। एल्डरली पीपल, इसको एल्डरली पीपल पढ़ेंगे, एल्डरली, एल्डरली ऐसे पढ़ेंगे, एल्डरली पीपल, ठीक है, ओके, बड़े लोग, क्लियर है, ओके। आगे चलते हैं हम लोग, चलते हैं। ये देखिए यहाँ पे कुछ आपके जानकारी दी गई है। ये हमारे यहाँ के सब टॉपर्स हैं, कुछ पिछले साल के रहे, इस साल तो पेपर सब कैंसिल हो चुके हैं आपके।
और यहाँ पे मैंने कुछ आपके लिए थॉट्स लगा रखे हैं, इनको आप पढ़ सकते हैं। Subscribe, like, share and comments भी कर सकते हैं। और बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आप हमारी वीडियो आपने पूरा देखा। और इसमें देखिए आपका सबसे बड़ी ताकत शिक्षा होती है। शिक्षा से बुद्धि का निर्माण होता है, बुद्धि के द्वारा आपका किसी को भी हराया जीता जा सकता है आपके द्वारा। और पढ़ोगे तो आगे बढ़ोगे, इसलिए पढ़ते रहना। ये थॉट्स थोड़ा सा भी हमने दो तीन दिन रिपीट किया, इसको हम चेंज करेंगे जल्दी ही, परेशान नहीं होना आप लोगों को, ठीक है। सोच रहे हो सर इसी को डेली डेली बता रहे, तो ये बहुत ज़रूरी है, इसलिए इसको दो तीन दिन चलने दीजिए, फिर उसके बाद नया भी ढूंढेंगे हम या बनाएंगे तो फिर आपके लिए लाएंगे ज़रूर। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, पर वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और comment कीजिए। वीडियो के नीचे ज़रूर comment करके बताइए कि आपको कैसा, अपना फीडबैक ज़रूर दिया करिए। लाइक करना बहुत ज़रूरी होता है, सभी लोग लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए और comment भी कर लीजिए, ठीक है, ताकि हमें पता चलता रहे कि आप हाँ हमारे यहाँ व्यूअर आप परमानेंट हैं और आप आपको पसंद आ रहा है। या फिर अपना फीडबैक देख सकते हैं कि हाँ यहाँ भी थोड़ी सी मिस्टेक या कमी है तो मैं इसको ज़रूर सुधर, क्योंकि हम भी लर्नर हैं और आप भी लर्नर हैं, हम सीखते हैं और आपको सिखाते हैं। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ते रहिएगा और ठीक है, तो बाय बाय बच्चों।